Rajasthan में बीजेपी ने दो बड़ी समितियों की घोषणा करते हुए चुनावी बिगुल को थोड़ा और तेज कर दिया और इसी बीच चर्चा चल रही है, खास करके पत्रकारों की लॉबी में, कि Vasundhra Raje को साइडलाइन कर दिया गया है। क्या Vasundhra Raje इस 2023 के चुनाव में प्रमुख भूमिका में नहीं होंगे? विश्लेषण करेंगे आज दो बड़ी जो सूचियां आई है इनका। पहली सूची जो कि चुनाव प्रबंधन समिति की है, उस प्रबंधन समिति में संयोजक का दायित्व दिया गया है नारायण पंचारिया को। पुष्करणा समाज से आने वाले नारायण पंचारिया फलोदी से हैं और राज्यसभा में सांसद रह चुके हैं 2014 से 20 तक। उस वक्त में जब प्रदेश में Vasundhra Raje की सरकार थी, नारायण पंचारिया को चुना गया था। दूसरी जिस समिति की, जिसे मैनिफेस्टो समिति कहा जाता है, यानी कि जो घोषणा पत्र चुनावी तैयार करेगी, उस समिति में बीजेपी के बड़े खास और जो थिंक टैंक लोग हैं उनको शामिल किया गया है। तो दोनों ही समितियों में बड़े नेताओं को लिया गया है। उस समिति के अंदर जिसकी मैनिफेस्टो समिति की बात हम कर रहे हैं, उसमें केंद्रीय विधि मंत्री अर्जुन लाल मेघवाल को लिया गया है संयोजक के तौर पे। तो अब आज बात करेंगे कि इन समितियों की घोषणा में Vasundhra Raje का नाम नहीं होना क्या दो बार की पूर्व मुख्यमंत्री को साइडलाइन कर दिया जाना है, क्योंकि Jaipur की लगभग मीडिया लॉबी इस कोशिश में है ये बात जताने की कि Vasundhra Raje जो है वो साइडलाइन कर दी गई हैं। तो आ, मैं आपको कर्नाटक का उदाहरण देना चाहूंगा। कर्नाटक के चुनाव से पहले भी इसी तरह की सूचियां आई थी, जिसमें चुनाव प्रबंधन समिति की जो संयोजक बनाई गई थी वो थी शोभा करंदलाजे, जो कि केंद्रीय मंत्री हैं। और उसके बाद घोषणा हुई थी चुनाव अभियान समिति यानी election कैंपेन कमेटी। तो election कैंपेन कमेटी अभी बाकी है। Rajasthan के प्रमुख महिला चेहरों में जो नेता अभी सक्रिय हैं उसमें दिया कुमारी को अभी किसी समिति में जगह नहीं दी गई है, तो क्या चुनाव उनके कैंपेन में होगा? यह भी एक छोटा सा सवाल कहीं साइड में पड़ा है। लेकिन जो बड़े चेहरे महिलाओं के, जैसे पूर्व अध्यक्ष ममता शर्मा हैं, उनको भी इन समितियों में जगह दी गई है। इसके अलावा अलका गुर्जर जो कि प्रदेश से राष्ट्रीय मंत्री बनाई गई थी और पूर्व विधायक रह चुकी हैं, अलका गुर्जर को भी इस समिति में सहसंयोजक लिया गया है। राज्यवर्धन राठौड़ भी इस समिति में सहसंयोजक के बतौर एडजस्ट हो चुके हैं। ये दोनों ही समितियां जो डिसाइड की गई हैं, ये सीपी जोशी प्रदेश अध्यक्ष के ऑफिस से डिसाइड हुई हैं, वहां से जारी हुई है। लिहाजा यह क्लियर है कि अब चुनाव अभियान समिति जो होगी, election कैंपेन कमेटी, उसमें संयोजक की बजाय चेयरमैन का पद होता है। अगर हम देखें कर्नाटक के election का जो रिलीज था बीजेपी की ओर से, जिसमें साफ तौर पे था कि बसवराज बोम्मई जो सीएम थे वो और पूर्व वो चेयरमैन होंगे उस कमेटी में, संयोजक की बजाय अध्यक्ष का पद होता है, यानी वो कमेटी थोड़ी और प्रभावी तरीके से काम करती है कि election किस तरह से लड़ा जाएगा। तो Vasundhra Raje के लिए अभी भी बड़ी उम्मीदें इंतजार कर रही हैं जो Vasundhra Raje चाहती हैं। तो जब तक election कैंपेन कमेटी को लीड करने वाला लीडर डिसाइड नहीं होगा तब तक ये कहा नहीं जा सकता किसी भी तौर पे कि Vasundhra Raje को साइडलाइन कर दिया गया है, क्योंकि Vasundhra Raje एक ऐसी लीडर हैं जिनके Rajasthan में प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में अपनी एक टीम है, प्रभाव है, पहुंच है, पकड़ है। साथ ही जो कुछ लोग बगावत दिखा रहे हैं इस दौर में भी, जबकि बीजेपी का एक छत्र मामला चलता है, तो वो Vasundhra Raje के लिए ही लॉबिंग कर रहे हैं। ऐसे में साफ है राजेंद्र राठौड़, जिनके पास प्रतिपक्ष की एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है, सीएम की रेस में वो भी एक चेहरा है। साथ ही गजेंद्र सिंह शेखावत क्या चुनाव कैंपेन कमेटी के चेयरमैन हो सकते हैं, क्योंकि वो भी एक बड़ा चेहरा है। ऐसे में तमाम तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। इस सूची में अलग-अलग जाति वर्ग का ध्यान रखा गया है और एक प्रभावी सूची बनाने की कोशिश की गई है, जिसमें प्रदेश के प्रमुख दलित चेहरे अर्जुन राम मेघवाल को एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी दी गई है। नारायण पंचारिया राज्यसभा सांसद Vasundhra Raje की अनुशंसा और उनके काल में ही बने थे, तो लिहाजा उन्हें भी उन्हीं का खेमे का माना जाता है। सह संयोजक के तौर पे ओंकार सिंह लखावत लिए गए हैं और भी कई नेता लिए गए हैं जो Vasundhra Raje के खेमे से हैं। ऐसे में यह कह दिया जाना कि Vasundhra Raje अब इस पिक्चर से आउट हैं, यह किसी भी तौर पर समीचीन नहीं होगा। Vasundhra Raje की टीम जो है वो लगातार सक्रिय रूप से Rajasthan के election में वॉच कर रही है। देखना यह है कि बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व जो है वो अब क्या घोषणा करता है शीघ्र ही कि बीजेपी की election कैंपेन कमेटी यानी कि चुनाव अभियान समिति का अध्यक्ष कौन होगा। अभी दो बड़ी समितियों की घोषणा हुई है जिसमें संयोजक बनाए गए हैं, सह संयोजक बनाए गए हैं और साथ ही सदस्यों की नियुक्ति की गई है। आपको बता दें बहुत बहुत सारे नेताओं का अभी तक नाम नहीं आ पाया है। इसमें Rajasthan में अभी जो लोकसभा में लोग हैं उनमें सर्वाधिक सांसद रहे दुष्यंत सिंह का नाम नहीं है, सर्वाधिक सांसद रहे निहाल चंद मेघवाल का नाम नहीं है। ऐसे में ये जो बड़े नेता election में कैसी भूमिका निभाएंगे, गजेंद्र सिंह शेखावत का नाम नहीं है। आ, क्या चुनाव कैंपेन कमेटी ये जो जिन इलाकों से आने वाले लोगों का, पीपी चौधरी जो कि पूर्व में मंत्री रहे हैं, सीरवी वोट बैंक में एक बड़ी पकड़ रखते हैं, तीन बार के सांसद देवजी पटेल, तो इन लोगों को किस तरह से election कैंपेन कमेटी का सूची का इंतजार है। बहुत सारे सांसद राज्यसभा या लोकसभा में जो हैं वो rajasthan vidansabha में चुनाव लड़ना चाहते हैं। मोदी के नेतृत्व में इस बार rajasthan vidansabha का चुनाव है। ऐसे में यह सीधा सा 2024 का लिटमस टेस्ट है कि किस तरह से अगर बीजेपी यहां अशोक गहलोत सरकार को रिपीट होने से नहीं रोक पाई तो सीधे तौर पे काउंट होंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नंबर। ऐसे में बीजेपी किसी भी तरह का कोई रिस्क नहीं लेगी और वसुन्धरा राजे जैसी बड़ी नेता को क्या वो नाराज करने की रिस्क उठाएगी? इन तमाम पहलुओं पे हम आगे भी चर्चा करते रहेंगे। आपसे अपील है कि अब तक अगर आपने thinq 360 को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जरूर सब्सक्राइब करें।